तो से एठिकल मेडिसन से जिसके समग नगबग आफको 52 रुपे की मिलती है दोस्तूं जो काफी से आता है दोस्तों पहले जो आता है वह दोस्तों विकलोंमेतरसें दूसरा जो आता है झालेजिश और इस्मिछ विइत जी However सब्सक्राइब कर लीजे और सब्सक्राइब के साथ बैल आगन को जुरूर प्रेस कर लीजेगा ताकि जब भी नए वीडियो आए तो आप से कोई भी नोटिफिकेशन मिशना हो पाई जो दोस्तों ब्यांसी क्रीम कुछ अंदर की तरह को इस तरह की पैक में सब्सक्राइब कर दोस्तों काफी जादा बिगने वाली है यहां पर लिखा भी है दोस्तों इसमें काफी अच्छे डाले गए हैं दोस्तों एक यूज करने से एक बार आपको डॉक्टर या फामसिस से सब्सक्राइब कर लेना चाहिए कि दोस्तों इसमें यूज काफी बासा है जैसे है यह वुझा लीच हो गया खुजिली और में दाद खाच खुजली फंगल फोड़े फुनसी जखम और कहीं पर भी हो सकते हैं जांगां में खुजली हो रही है या फिर सेविंग को गया है किसी वज़े से भी कट लग गया है तो आल और राउंडर क्रीम है तो काफी जब पर तसके रिजट देखने को मिलते दोस्तों फंगल इंफेक्शन यानि जैसे जांगों में फंगल हो जाते हैं गोल से चकते हो जाते हैं हैं उंगलें के बीचए में फंगल हो जाते हैं उसके यह यूज़े कर सकते हैं जो कि ईश्ट्रैट है तो आपफे और साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं तो काफी अच्छी करीम है दोस्तों ओमीगा दोस्तों यह ethical medicine से ethical cream है जो आपको लगबग medical store में available होई जाती है दोस्तों side effect इसको दोस्तों और करीम के मकाबले ही आम होते हैं क्योंकि एसे कुछ नॉर्मल से साइड डेफेक्ट इसके देखे गए है दोस्तों ज्यादा और भी कुछ साइड डेफेक्ट नहीं है दोस्तों पिर कुछ दोस्तों यह है कि आपको सेडियों जो होता है फंगल लेप खुजलियों गयरा आपके टाइम टोकांट देखनी चाहिए अगर आपको फंगल काफी टाइम पुराना है तो आप प्लेन एंटी फंगल क्रीम ही यूज करने चाहिए लेकिन अगर आपका हाली में कुछ अलर्डियों गयरा से हुआ है फंगल है फिर नॉर्मल्ली पंगल है तो आप इसका यूज कर सकते हैं एजली आपको कोई भी प्रॉल् कर लिजेगा तो दोस्तों यह है दोस्तों इसके कुछ BNC क्रीम के बारे में यूज अगर आप कुछ डाउट रहे गया तो में कमेंट में जरूर बताएगा मैं आपको इसका रिप्लाइज जरूर करता हूं दोस्तों आप में फेस्वुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते ह तो दोस्तों मिलता पर नए वीडियो के साथ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेगा शेयर करेगा और दोस्तों चैनल को जिरू सब्सक्राइब कर लिजेगा ओके बाई टाटा एं थैंक्यों फॉर वाचिंग